So hey guys, welcome back to another video of XC GAMING and guys this is the video number 70th video of tournament series. Basically पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो, मतलब नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मतलब ट्राई करना कि ये यार आपका बहुत बेस्ट जाए और जो पुरानी गलतियां आप कर रहे थे उनसे कुछ नया सीखने का ट्राई करना, मतलब जो कुछ बुरा बुरी आदतें हैं उनको छोड़ने की कोशिश करना और कुछ नए तरीके से अपने कुछ अच्छे कामों की तरफ कदम उठाना। और बाकी गुड लक है गाइस, अपना बेस्ट दो पूरे ईयर में। अच्छा हुआ, मतलब आशा करते हैं कि ये मतलब साल जो है बहुत अच्छा जाएगा, पहले जैसा नहीं जाएगा, थोड़ा सा और भी हम लोग अपग्रेड होंगे और आगे बढ़ेंगे। तो आज के वीडियो में गाइस पहले तो हम बात करने वाले हैं कुछ Vehicle टिप्स के बारे में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, अगर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना। देखो यार उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, हम हर वीडियो में सब्सक्राइब करने के लिए बोलते नहीं, लेकिन जो हमारा सब्सक्राइबर काउंट है और हमारा जो व्यूज़ है ना वो डे टू डे मतलब डाउन जाते जा रहे हैं, क्योंकि मैं रेगुलर हो गया था अपने एग्जाम के चलते। गाइस देखो अभी मैं थोड़ा सा रेगुलर होने वाला हूँ, मतलब एकदम पूरा बेस्ट ट्राई करेंगे, वीडियो मतलब टाइम टू टाइम डालेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखना मतलब प्लीज़ यार देख लेना, ताकि हमारी थोड़ी सी रीच जो है वो बढ़ जाए। और वीडियो को अंत तक देखने के बाद लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना अगर नए हो व्यूवर्स, मतलब नए व्यूवर्स हो तो। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक दोस्त तुमको एक बात बताऊं, अगर तुम आपकी टूर्नामेंट देख रहे हो, यानी कि जो टूर्नामेंट हमारे आ रहे हैं, जो होने वाले हैं, जो हो रहे हैं, जो पहले से होते आ रहे हैं, तो उनमें एक बहुत बड़ा चेंज आया है कि मतलब हमारी टीजी तो पहले Vehicle का यूज़ करती थी रोटेशन के लिए, बाकी नॉर्मल सी चीज़ों के लिए, लेकिन जो की बार ओपन क्वालिफायर्स उसमें Vehicle का यूज़ भर भर के हुआ है। अब क्यों हुआ है, इसके पीछे बहुत बड़ा बैकग्राउंड रीजन है, जो कि मैं तुमको बहुत पहले बता चुका हूँ अपने पुराने वीडियो में, क्वालिफाई वाली वीडियो में। तो इस वीडियो में हम तुमको पहले ये बता देते हैं कि Vehicle जो हमारे टिप्स हैं, मतलब उनके यूजेस क्या क्या होते हैं। देखो भैया, हम पहले पॉइंट की बात करें तो वहाँ पर तुम स्केप बहुत जल्दी कर सकते हो। सपोज कर लो तुम्हारे पास चार स्क्वाड उतर गई, आई मीन तुम्हारे पास एक दो स्क्वाड उतर गई हैं ब्लू जोन में, सपोज कर लो आप वहाँ उतर गए हो, वहाँ पर आप अकेले हो या फिर आप दो बंदे हो, आपके दो बंदे कहीं पीछे स्टेप मतलब स्टेप बैक कर लिए या फिर मतलब बैकवर्ड ले लिए हैं अपना, वो अलग कहीं जगह मतलब लैंड कर गए, तो वहाँ पर तुम्हें स्केप करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। देखो अभी तुम्हारे मन में एक ख्याल आ रहा होगा कि भैया स्केप करेंगे हम, अगर हमको कोई Vehicle ना मिली, सपोज कर लो हमको बाइक मिल गई या फिर हमको जीप मिल गई, तो उसमें डैमेज बहुत ज़्यादा लगता है, मतलब बहुत ही अमाउंट डैमेज लगता है। अगर तुम बैठ जाओगे तो तुमको मतलब मरना है तो मरना है। तो उसके लिए भी बहुत बड़ा सोल्यूशन है, उसको हम आगे बताएंगे। और दूसरा अपने पॉइंट की बात करें तो भैया रोटेशन जो है बहुत खतरनाक तरीके से तुम ले सकते हो। सबसे बड़ा बैकग्राउंड रीजन इसका यही है Vehicle का यूज करना कि तुम रोटेशन कैसे भी करके ले सकते हो, जोन के अंदर जाके, जोन के बाहर जाके। तुम अपना अगर तुम्हारे पोल्स पे तुम्हारा जोन बना है, तुम सपोज कर लो अपोजिट पोल पे हो, तो वहां से तुम एकदम शॉर्ट टाइम ऑफ पीरियड में तुम वहां पर लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर लोगे और आराम से अपने आप को एक पोजीशन पर स्टेबल कर लोगे। और भैया हम बात करें अपने यूज़ करने की, तुम कैसे उसको यूज़ करते हो, तो देखो भैया तुम्हें एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये बात ध्यान से सुनना। सपोज कर लो तुम्हें पता होगा, मतलब अप्रॉक्स पता होगा लोगों को, लेकिन यार हम हमें लगता नहीं कि पता हो, क्योंकि अगर पता होता तो लोग यूज़ करते, बट ओपन क्वालिफायर्स में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है। तो देखो भैया तुमको मैंने बताया था कि अगर तुम जीप लेके भागोगे तो तुम्हें डैमेज बहुत ज़्यादा लगेगा। अब तुमको कैरेक्टर स्किल की बात करते हैं, देखो भैया कि मीसा एक ऐसा कैरेक्टर है जहाँ पर अगर तुम उसका यूज़ करोगे तो वहाँ पर तुम्हें जो ड्राइविंग स्पीड तुम्हारी ट्वेंटी परसेंट तक इंक्रीज हो जाएगी और वो फुल कंट्रोल हो जाएगा, प्रिसाइज जिसको मतलब बोलते नहीं प्रिसाइज।
तो वो कंट्रोल तुम्हारा आ जाएगा और भैया तुम वो मतलब बंदा टारगेट नहीं कर पाएगा। जो प्रिसाइज खेलता है उसी के लिए वो टारगेट कर सकता है आपको, लेकिन जो प्रिसाइज नहीं खेलता है वो आपको बिल्कुल टारगेट नहीं कर पाएगा। ऊपर से जा रहा है तो तुम ये समझ लो कि अगर तुम गाड़ी में बैठ के गाड़ी चला रहे हो तो तुम्हारे ऊपर जो हमारा एनिमी है उसका एम नहीं आएगा। अब एम क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हो जाता है प्रिसाइज कंट्रोल। अब देखो गाइस, हमारी जो अपनी ई स्पोर्ट की ऑडियंस है या फिर नॉर्मल फ्री फायर की ऑडियंस है, वो देखो यार नाइन्टी परसेंट लोग क्या होते हैं, नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव भी हो सकता है, नाइन्टी फाइव परसेंट लोग, नाइन्टी परसेंट लोग क्या करते हैं, वो डिफॉल्ट पे खेलते हैं, ठीक है। प्रिसाइज और फुल कंट्रोल वाले फाइव परसेंट मिलेंगे, फाइव फाइव परसेंट का रेशियो मिलेगा उनका, अलग अलग होता है। क्योंकि देखो भैया जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा गेम डाउनलोड करते हैं उनको इसके बारे में नॉलेज नहीं होती है, तो डिफॉल्ट खेलना स्टार्ट कर देते हैं। बाद में आगे चल के उनको पता चलता है तो वो यार जब स्विच करते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम झेलनी पड़ जाती है। तो इसलिए वो स्विच करने की जगह मतलब वो लोग डिफॉल्ट ही सेलेक्ट कर लेते हैं और एज अ डिफॉल्ट कंट्रोल वो हमारा मतलब हमेशा के लिए यूज़ करते चले जाते हैं। उसमें से कुछ लोग होते हैं जो उनको मतलब अच्छा लगता है कि हाँ भैया हमको प्रिसाइज भी सीखनी चाहिए, हमको ये फुल कंट्रोल भी आना चाहिए, तो वो लोग उनको प्रेफर करते हैं, तो वो लोग वो स्विच कर लेते हैं। उन लोगों को तीनों कंट्रोल आती हैं, मतलब तीनों कंट्रोल आती है, तो इन सब चीज़ों पर वेरी करता है। अब एक स्क्वाड में चार प्लेयर खेलोगे तो उसमें तुम दो प्लेयर मीसा लगा लो। अब मीसा कैरेक्टर तुमको मैंने बता दिया इसकी एबिलिटी क्या है। देखो भैया मीसा कैरेक्टर बहुत खतरनाक कैरेक्टर, एक बार तुम लगा के खेलना तो तुम्हें पता चल जाएगा। अब ओपन क्वालिफायर्स में इसका यूज भर भर के कैसे हुआ, देखो गाइस, किसको टुक टुक मिल रही है, किसी को बाइक मिल रही है, किसी को जीप मिल रही है, किसी को लैम्बोर्गिनी मिल रही है, मतलब कितनी भी कार मिल रही है, ब्लैक वाली कार या फिर व्हाइट वाली कार, जितनी भी कार मिल रही है सब अपनी कार उठाकर मतलब दो दो का पेयर बनाकर या फिर अपना पूरे स्क्वाड बिठाकर मॉन्स्टर ट्रक में कैसे भी करके वो लोग सीधा रस कर रहे हैं।
किसके साथ? सिर्फ और सिर्फ एक मोटिव के साथ, जो कि है मैक्सिमम नंबर ऑफ किल्स। अगर मैक्सिमम नंबर ऑफ किल्स निकलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है भैया तुम्हारी प्लेसमेंट जो है वो बहुत ऊपर चली जाएगी। कहने का मतलब किल्स निकलेंगे तो तुम्हारी मतलब प्लेसमेंट पॉइंट अगर अच्छे निकाला है तो वहाँ पर तुमको पॉइंट बहुत अच्छे मिल जाएंगे। अब जब पॉइंट अच्छे मिलेंगे तो टेबल टॉप में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, यानी कि तुम हो सकता है तो तुम बहुत अच्छा परफॉर्म करके भैया जीत भी सकते हो, मतलब फाइनल मैच भी जीत सकते हो। देखो यार इट्स ऑल अबाउट तुम्हारे ऊपर कितना तुम मतलब कैसे उसको हैंडल करते हो और कैसे तुम पॉइंट्स गेन करते हो, वेदर तुम किल पॉइंट निकालो या फिर तुम प्लेसमेंट पॉइंट निकालो। लेकिन अगर तुम प्लेसमेंट पॉइंट निकालने के साथ साथ छोड़ दे रहे हो किल को, तो वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं नेगलेक्ट मतलब आपका नेगलेक्शन आपको फील होगा। क्योंकि देखो भैया अगर तुम किल पॉइंट निकालोगे तो तुम्हें kill point plus placement point is equals to destruction, आप तुम ये समझ लेना, ठीक है। क्योंकि प्लेसमेंट पॉइंट ना ही तुमको आगे ले जाएगा, ना ही सिर्फ और सिर्फ किल पॉइंट। दोनों अगर चीज़ों का कॉम्बिनेशन तुम कंबाइन करके अगर थोड़ा थोड़ा भी लेते हो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, तभी भी तुम बहुत आगे जा सकते हो। तो इसलिए तुम ये व्हीकल्स का यूज़ करना स्टार्ट कर देना, क्योंकि अगर तुम व्हीकल का यूज़ करोगे तो तुम्हारे पास एबिलिटी मतलब बहुत आ जाएंगी। क्योंकि भैया जो गेम के अंदर जो चीज़ें दी गई हैं वो यूज़ ही करने के लिए दी गई हैं, अब यूज़ नहीं करोगे तो क्या करोगे, ठीक है। और तुम्हें एक एक्स्ट्रा एबिलिटी बताता हूँ, निंजा टेक्निक। वो क्या है, मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, मतलब एक बंदे को रिकमेंड करता हूँ सिर्फ, चारों में से जो हमारा एक प्लेयर होगा वो लगाएगा। वो क्या लगाएगा, देखो यार मीसा और नोट्रा दोनों लगा लेना, उसको नोटोरा बोलो या फिर नोट्रा बोलो, मे बी नोट्रा बोलते हैं जिसको बोलते हैं। तो वो कैरेक्टर करता क्या है, देखो भैया वो तुमको पाँच एचपी देगा, जितने भी गाड़ी में बंदे बैठे होंगे वो हर दो सेकंड पे पाँच एचपी स्टोर करेगा। अब जो लोग लेट रोटेशन लेते हैं उनके लिए बहुत बड़ा बेनिफिट है। देखो भैया बहुत सारी टीम जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा लेट रोटेशन लेती हैं, अप टू एक एक मतलब जो जोन होता है वो जोन के अंदर काट देती हैं, ठीक है।
मतलब जो हमारा श्रिंक होता है जोन उसके अंदर काट देती है, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट एबिलिटी है। वो क्या, एक तुम जीप ले लेना, वहाँ पर तुम मीशा लगा के बैठ जाओगे तो पहली बात तो तुम्हारे पर एम नहीं आएगा। दूसरी बात, जब चारों बंदे आपस में गाड़ी में बैठेंगे तो हर दो सेकंड पे तुम्हें पाँच एचपी मिलेगी। अब जब पाँच एचपी मिलेगी तो तुम्हारे पास एचपी की कमी नहीं रहेगी। अगर तुम कभी भी अंदर इंटेंस फाइट हो जाती है, तुम घुस जाते हो वहाँ पर, सपोज कर लो जोन के अंदर नहीं तुम फाइट ले रहे हो, वहाँ पर तुम घुस गए, तुम्हारे पास मीसा नोट रहा है, तुम्हारे पास दो बंदे बैठे हुए तुम्हारी व्हीकल पे, तुम अकेले हो, तुमको मतलब डैमेज पड़ गया। अब तुम इधर उधर तुम व्हीकल नचा रहे हो, तुमको किल पॉइंट चाहिए, तुम व्हीकल से किल पॉइंट आराम से निकाल सकते हो ना अगर तुम्हारे पास मीसा है तो। तो वही मैं बोल रहा हूँ, अगर तुमको डैमेज लग रहा है तो तुमको भाई डैमेज वो अपने आप रिकवर होता चला जाएगा। एक मेडिकेट मार लो भाई, पाँच पाँच की एचपी तुम्हारी रिकवर होती जाएगी हर दो सेकंड पे, मतलब थोड़ी बड़ी बात होती है। और अगर सारे प्लेयर गाड़ी में बैठे तो भैया सारे की सारी एचपी रिकवर होगी सारे बंदों की। अब टीम में कोई भी अच्छा रोल परफॉर्म करने के लिए तुम्हारे पास उसकी स्किल होना जरूरी है, मतलब कैरेक्टर स्किल प्लस तुम्हारी इंटरनल स्किल। इंटरनल स्किल तो तुम्हारी प्रैक्टिस से आ जाएंगी, लेकिन कैरेक्टर स्किल भी होना जरूरी है। और स्लॉट कितने होते हैं, सिर्फ और सिर्फ तीन चार स्लॉट, ठीक है। तो वहां पर तुम्हें हर एक चीज को अच्छे से मतलब सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसलिए मैं जो नोटरा रख रहा हूँ ये एक्सेप्शन में रख रहा हूँ। एक्सेप्शन मतलब अगर तुम चाहते हो तो रख सकते हो, नहीं चाहते हो तो बिल्कुल मत रखो। तुम्हें मैं रिकमेंड ही नहीं कर रहा हूँ कि तुमको रखना ही रखना। तो या गाइस इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान से यूज़ करना, क्योंकि ये अगर प्रैक्टिस पे है तो तुम्हारे पास बहुत बेनिफिट होंगी, अगर प्रैक्टिस नहीं है तो फिर थोड़ा सा आपको ड्रॉबैक्स देखने को मिल जाएंगे, वहाँ पर तुम्हें थोड़ा सा स्टेप बैक करना पड़ जाएगा। लेकिन अगर तुम्हारी प्रैक्टिस होगी तो तुम भाई व्हीकल से भी, टू व्हीलर से भी बहुत अच्छे किल पॉइंट निकाल सकते हो। क्योंकि मैंने अपने दोस्तों को देखा है जो मतलब जो टूर्नामेंट खेलते हैं बहुत ज़्यादा प्लेयर, मतलब अभी तो मैं टूर्नामेंट नहीं खेल रहा हूँ, बाकी जो हमारे प्लेयर्स खेलते हैं, हमारे जो दोस्त लोग खेलते हैं, वो यूज़ करते हैं हमेशा ना, तो मेरे को भाई बहुत खुशी होती है कि उनका गेम देखते हुए कि वो कैसे किल पॉइंट निकालते हैं। मतलब एक अलग ही स्ट्रेटजी अप्लाई करते हैं और खुद की स्ट्रेटजी अप्लाई करने के बाद उसको इंप्लीमेंट करने में बिल्कुल कठिनाई नहीं लगाते हैं। मतलब एकदम ईजिली वो लोग इंप्लीमेंट करते हैं, ईजिली किल पॉइंट निकालते हैं, ऐसा लग रहा है भाई हलवा। और ऐसा भी नहीं है कि सामने वाली टीम नूबड़ी है भाई, अच्छी अच्छी टीम आती है टूर्नामेंट में जो तुमको भी पता है और हमको भी पता है।
तो या guys this tips is all about practice and your experience. तो भाई आज की वीडियो में मेरे को इतना ही बोलना था। देखो यार हमारी वीडियो बहुत ज़्यादा डिले हो रही है आने में, मतलब दो चार दिन का गैप बहुत ज़्यादा हो जा रहा है, तो उसके लिए मेरे को सॉरी भाई बोलना पड़ रहा है। मैं क्या करूँ, बहुत ज़्यादा टाइम मतलब मिल नहीं पाता है। और जितना भाई कुछ इंटरनल इशू है, कुछ फैमिली इशू है भाई, तुमको बाद में बताऊंगा, ये सब तो बताने वाली चीज़ें हैं नहीं वैसे तो। बाकी तुम प्रैक्टिस करते रहो, अपना परफॉर्म करते रहो भाई, पढ़ाई पे भी ध्यान दो। तो this was Amit guys, see you in next video, till and take care, जय हिंद एंड जय भारत।